हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे BA program 5th semester history popular culture. इसके चैप्टर वन, यूनिट वन का चैप्टर वन मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ, यूनिट टू के भी टू चैप्टर ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ। अगर आपने वो नहीं देखा तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। आज हम करेंगे चैप्टर थर्ड, पवित्र स्थान, पवित्र भूगोल, तीर्थ यात्रा और तीर्थ संबंधी रीति रिवाज। आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel RK education class और मेरा नाम रोहिना। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। देख लेते हैं इंट्रोडक्शन। तीर्थ यात्रा पुरानी मान्यताओं और प्रथाओं पर आधारित एक प्राचीन प्रथा प्रतीत हो सकती है। तीर्थ यात्रा जो है वो पुरानी मान्यताओं और प्रथाओं पर आधारित एक प्राचीन प्रथा प्रतीत हो सकती है, लेकिन यही काफी नहीं है, बल्कि इसने नई ऊर्जा प्राप्त की है। यही काफी नहीं है कि तीर्थ यात्रा पुरानी मान्यताओं, पुरानी आस्थाओं पर आधारित प्राचीन प्रथा हो सकती है, बल्कि इसने नई ऊर्जा भी प्राप्त की है तीर्थ यात्रा ने, क्योंकि यह परिवहन और संचार प्रौद्योगिकी के विकास और उन्नति से बढ़ी है। क्योंकि यह परिवहन की और जो संचार प्रौद्योगिकी हो रही है, टेक्नोलॉजी बढ़ रही, उसके उसमें भी ये विकसित हुई है, उन्नति की है। जैसे यह एक प्रासंगिक और महत्वपूर्ण घटना है जो दुनिया भर में तीर्थ यात्रियों, सांस्कृतिक और धर्मों को प्रेरित और प्रेरित करती है। और ये भी एक महत्वपूर्ण घटना है कि तीर्थ यात्रा जो है वो दुनिया भर में जितने भी तीर्थयात्री हैं उनको संस्कृति और उनके धर्म को और ज़्यादा प्रेरित से भी प्रेरित करती है। और इस चैप्टर में हम इसी बारे में पढ़ेंगे कि तीर्थ यात्रा क्या है, तीर्थ यात्रा से संबंधित कौन-कौन सी प्रथाएं हैं और उन धर्मों में तीर्थ यात्रा और तीर्थ प्रथाओं के विकास पर चर्चा करते हैं, क्योंकि हमने पिछले खंडों में भी पढ़ा है। तीर्थ यात्रा क्या है, या आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक है तीर्थ यात्रा से रिलेटेड क्वेश्चन जरूर आएगा। तीर्थ यात्रा मानव जाति के इतिहास में एक पुरानी प्रथा है। तीर्थ यात्रा जो है, जो मानव जाति है ना, उसका जो हिस्ट्री है उसमें एक पुरानी प्रथा है, यानी कि पुराने टाइम से ही तीर्थ यात्रा चलती आ रही है। ये ईसाई धर्म, हिंदू धर्म, बौद्ध धर्म, इस्लाम और यहूदी धर्म जैसे प्रमुख धर्मों की स्थापना के साथ एक संस्थागत अभ्यास के रूप में विकसित होना शुरू हो गई। तीर्थ यात्रा शब्द की व्युत्पत्ति लैटिन शब्द, तीर्थ यात्रा जो शब्द है उसकी व्युत्पत्ति, जिसका अर्थ क्या होता है, भटकना या विदेशी होना। ऐसे कई कारक हैं जो तीर्थ यात्रा का गठन करते हैं और ऐसे कई सारे कारक हैं जो कि तीर्थ यात्रा का गठन करते हैं और उन कारणों को भी बताते हैं जिसने तीर्थ यात्रा तीर्थ, तीर्थ बन जाती है। इस पाठ में निम्नलिखित उपभागों में के बारे में हम चर्चा करेंगे और पता लगाएंगे। तीर्थ यात्रा की परिभाषा। तीर्थ यात्रा क्या होती है?
हमने देख लिया कि तीर्थ यात्रा क्या होती है, अब देख लेते हैं तीर्थ यात्रा की परिभाषा, इसकी डेफिनेशन। सरल शब्दों में तीर्थ यात्रा एक तीर्थ यात्री द्वारा एक पवित्र स्थल की खोज और परमात्मा के साथ सार्थक मुलाकात की आशा में की गई यात्रा है। तीर्थ यात्रा की डेफिनेशन क्या है, इसकी परिभाषा क्या है? तीर्थ यात्रा जो है, जो तीर्थ यात्री है ना, उनके द्वारा एक पवित्र स्थल की खोज है, जो कि परमात्मा के साथ एक सार्थक मुलाकात की आशा में की गई है। यानी कि तीर्थ यात्रा का मतलब हुआ कि जो तीर्थ यात्री हैं वो इस आशा में निकलते हैं कि वो अपने परमात्मा के साथ एक सार्थक मुलाकात करेंगे। तो तीर्थ यात्रा की परिभाषा हो गई। तीर्थ यात्रा के अध्ययन पर दो मौलिक विद्वानों टर्नर और टर्नर ने तीर्थ यात्रा को लिमोनॉइड या अर्ध सीमांत घटना के रूप में परिभाषित किया। उनका तर्क है कि तीर्थ यात्रा एक सीमांत अवस्था होती है, यानी एक ऐसी स्थिति में जहां सामान्य सामाजिक स्तरीयकरण का निलंबन अथवा अस्वीकरण यानी सस्पेंशन होता है, जहां तीर्थयात्री अस्थायी रूप से अपने सांसारिक जीवन की चिंताओं और संरचनाओं को छोड़ देते हैं और पाप के अवसरों से रास्ता निकाल कर मोक्ष के लिए अपने विश्वास को मजबूत और पुनर्जीवित करके परमात्मा की तलाश में यात्रा पर जाते हैं। यानी कि जो तीर्थ यात्री जो हैं वो सारी चिंताओं से मुक्त होकर अपनी चिंताओं को छोड़कर, व्यवहारिक जीवन में उनकी जो चिंताएं चल रही हैं उन सबको छोड़कर वे परमात्मा की तलाश में चले जाते हैं, अपने पूर्ण जीवित करके, अपने आप को पूर्ण जीवित करके परमात्मा की तलाश में यात्रा पर चले जाते हैं। इस यात्रा में वे अपने साथी तीर्थ यात्रियों से मिलते हैं और इस जो यात्रा करती हैं तीर्थ यात्री, उसमें वो जो उनके साथी हैं, मतलब जो और लोग भी आए हुए हैं तीर्थ यात्रा करने के लिए, उनसे मिलते हैं, जो मिलकर एक समुदाय का निर्माण करते हैं। और फिर वो क्या करते हैं, जब एक दूसरे से मिलते हैं तो उनसे क्या होता है, एक समुदाय बन जाता है, उसका समुदाय का वह निर्माण करते हैं। यह समुदाय प्राकृतिक में संरचना विरोधी है क्योंकि तीर्थ यात्रा की प्रक्रिया असमानता की सामान्य सामाजिक संरचनाओं को संरचनाओं के टूटने पर बल देती है। और तीर्थ यात्रा से क्या होता है कि जितने भी तीर्थयात्री आए हुए हैं ना, वो एक समुदाय का निर्माण करते हैं, एक समुदाय बन जाता है उनका, जब वो आपस में मिलते हैं और वे सारी जितनी भी असमानताएं हैं उनको भी छोड़कर आगे बढ़ देते हैं, क्योंकि उनके टूटने पर भी बल देते हैं असमानताओं को छोड़ने पर। हालांकि तीर्थ यात्रा की किसी भी मनुष्य द्वारा लिए जाने वाले एक स्वैच्छिक निर्णय है। और तीर्थ यात्रा क्या है, सॉरी तीर्थ यात्रा क्या है, एक मनुष्य द्वारा वो अपने आप स्वैच्छिक मतलब अपनी इच्छा से वो निर्णय लेता है कि मुझे तीर्थ यात्रा पर जाना है। और यह किसी व्यक्ति के सांसारिक क्षेत्र के भीतर एक संक्रमण को चिन्हित करने के लिए कोई अनिवार्य तंत्र नहीं है। जैसे कि टर्नर और टर्नर ने तीर्थ यात्रा को एक सीमित घटना के रूप में परिभाषित किया है। तीर्थ यात्रा के मूल तत्वों में से एक स्थान परिवर्तन है। तीर्थ यात्रा तीर्थ यात्रा के लिए एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते हैं। तीर्थ यात्रा का मतलब होता है कि एक स्थान को छोड़कर दूसरे स्थान पर जाते हैं। कि इसका मतलब यह है कि पवित्र स्थानों के लिए सभी स्थान परिवर्तन, चाहे वे कितने भी छोटे हों, तीर्थ यात्रा कहला सकते हैं। क्या किसी चर्च, मंदिर या मस्जिद की साप्ताहिक यात्रा को तीर्थ यात्रा कहा जा सकता है? ये क्वेश्चन बन जाता है कि क्या कोई भी मतलब छोटी से छोटी जगह है या कोई भी पवित्र स्थान है जिसमें कि हम एक हफ्ते में पहुंच जाएंगे, चाहे वो चर्च है, मंदिर है, मस्जिद है, तो उसको तीर्थ यात्रा कहा जा सकता है? इसका आंसर आपको मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है। टर्नर और टर्नर ने प्रतिपादित किया है कि तीर्थ यात्रा में एक तीर्थ यात्री का अपने स्थानीय वातावरण से दूर जाना शामिल है। कि तीर्थ यात्रा का मतलब क्या है कि अपने जहाँ वो व्यक्ति रहता है ना, उस स्थान से उसे दूसरे स्थान पर दूर जाना है। टर्नर्स ने तर्क दिया कि तीर्थ यात्रा तीर्थ यात्री के निवास स्थान और दैनिक श्रम से कुछ दूरी पर स्थित एक पवित्र स्थल या पवित्र मंदिर की यात्रा, यानी कि तीर्थ यात्रा जो है वो तीर्थ यात्री के निवास स्थान और दैनिक श्रम से कुछ दूरी पर, यानी कि जो उसका जहाँ वो रहता है व्यक्ति, उससे वो जाकर कुछ दूरी पर जो पवित्र स्थल है वहां पर वो जा रहा है, जब वो मंदिर की यात्रा कर रहा है, तो उसे ही क्या कहा जाता है, तीर्थ यात्रा कहा जाता है। इसलिए यह कहने के बजाय कि तीर्थ यात्रा को एक निश्चित दूरी से अधिक दूरी तक तय करना चाहिए, तीर्थ यात्रा को ऐसे स्थान परिवर्तन के रूप में परिभाषित किया जा सकता है जो स्थानीय से अधिक लंबा हो। मतलब तीर्थ यात्रा को एक ऐसे रूप में परिभाषित किया जा सकता है जो कि स्थानीय से अधिक लंबा हो, यानी कि बहुत अधिक अधिक लंबा होना चाहिए जो तीर्थ यात्रा कर रहे हैं। इस प्रकार एक तीर्थ यात्रा है धार्मिक भक्ति के एक कार्य के रूप में एक पवित्र स्थान के लिए कई व्यक्तियों द्वारा स्थानीय यात्राओं की तुलना में लंबी यात्रा, यानी कि तीर्थ यात्रा का मतलब हुआ, एक तीर्थ यात्रा का मतलब है कि धार्मिक भक्ति के एक कार्य के रूप में, धार्मिक भक्ति के एक कार्य के रूप में पवित्र स्थान के लिए जो कई व्यक्ति मिले हैं, उनका समुदाय बना है, वो जो है वो स्थानीय यात्राओं की तुलना में लंबी यात्रा करें कि उनकी वहां पर अपने परमात्मा से मुलाकात होगी। तीर्थ यात्रा एक गंतव्य के साथ एक यात्रा है जिसे तीर्थयात्री विभिन्न कारणों से दिव्य और आध्यात्मिक जागृति की आशा के साथ करते हैं। इस प्रकार तीर्थ यात्रा पैरों की अनिश्चित गति और आगमन के बाद के बीच एक तनाव में कमी करती है, यानी कि तीर्थ यात्रा जो है वो पैरों की एक निश्चित गति और आगमन के बाद के बीच एक तनाव में काम करती है।
जहाँ निश्चितता बहुत अधिक है। लोग दूर दूर से यात्रा करते हैं, परिभाषित और चित्रित स्थानों में खड़े होते हैं, जो एक सार्थक भेंट, एक सार्थक भेंट का वादा करते हैं। तीर्थयात्री के शरीर को एक निश्चित गंतव्य तक ले जाने के लिए एक तीर्थ यात्रा अनिवार्य है। इस प्रकार तीर्थ यात्रा के दो महत्वपूर्ण घटक इस प्रकार हैं। फर्स्ट है, एक तीर्थयात्री जो यात्रा करता है। सेकंड है, एक गंतव्य, एक पवित्र स्थान। तीर्थयात्री कौन है? तीर्थयात्री कौन है? यात्रा में आसानी के साथ विभिन्न धर्मों के लोगों और दुनिया भर में, उदाहरण के लिए एक पर्यटक जिस देश में जा रहा है उस देश में एक पवित्र स्थल की यात्रा को चिन्हित कर सकता है। वो जिस देश में जा रहा है उसमें ही एक पवित्र स्थल जो है उसको चिन्हित कर सकता है और उस स्थल का दौरा करते समय वो एक पर्यटक अनुष्ठानों, प्रथाओं में शामिल भी हो सकता है या आध्यात्मिक संबंध का शरण भी हो सकता है, क्योंकि उन्होंने एक पवित्र स्थल की यात्रा की है, क्योंकि उन्होंने एक पवित्र स्थल की यात्रा की है। क्या उन्हें तीर्थयात्री माना जा सकता है? दूसरी ओर तीर्थयात्री किसी पवित्र स्थल के रास्ते में महलों या स्मारकों का भी दौरा कर सकते हैं। ऐसे में तीर्थयात्री किसे माना जा सकता है? एक पर्यटक और एक तीर्थयात्री के बीच एक पर्यटक को परिभाषित करके अंतर करती है, जो किसी ऐसे व्यक्ति के रूप में परिभाषित करते हैं जो दर्शनीय स्थलों को देखने जाता है, जबकि एक तीर्थयात्री वह होता है जो किसी पवित्र स्थानीय छवि के दर्शन देखने के लिए जाता है। वह आगे कहती हैं कि यात्रा पर जाने वाले तीर्थयात्री केवल देखने वाले नहीं होते, बल्कि पवित्र दर्शन करने वाले होते हैं। यानी कि तीर्थयात्री जो होते हैं, एक तीर्थयात्री और एक पर्यटक। एक पर्यटक के जाता है वो चीज़ों को देखने के लिए जाता है कि हाँ भाई कैसी चीज़ें बनी हुई हैं, उनका आनंद लेता है। लेकिन एक तीर्थयात्री जो होता है वो अपनी आस्था के लिए वहाँ जाता है। और वे आगे कहती हैं कि यात्रा पर जाने वाले तीर्थयात्री केवल देखने वाले नहीं होते हैं, वे बल्कि पवित्र दर्शन करने वाले होते हैं। यानी कि वो पवित्र दर्शन करते हैं, वो चीज़ों को बस देखते नहीं है, वो दर्शन के लिए जाते हैं जो तीर्थयात्री होते हैं। लेकिन जो पर्यटक होते हैं वो सिर्फ चीज़ों को अनुभव लेने के लिए जाते हैं कि कौन कौन सी चीज़ें हैं, जिनकी रुचि सुरम्य स्थानों को देखने में नहीं होती बल्कि उस पवित्र स्थान पर होती है। और जिनकी जो रुचि जो है, जो चीज़ें हैं उनको देखने में नहीं होती बल्कि पवित्र स्थान पर होती है जहाँ दर्शन हो सकते हैं। वो तीर्थयात्री जो होते हैं वो उस पवित्र स्थान को देखते हैं जहाँ पर कि दर्शन हो सकते हैं। एक तीर्थ यात्रा तब शुरू होती है जब एक तीर्थयात्री ईश्वर से प्रार्थना में और एक उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए यात्रा करने का संकल्प लेता है। यानी कि एक तीर्थ यात्रा की शुरुआत जब होती है जब एक तीर्थयात्री जो है वो ईश्वर से प्रार्थना करता है और एक उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए यात्रा के लिए संकल्प लेता है कि मुझे ये यात्रा इसलिए करनी है, मैं इसलिए उस यात्रा पर जा रहा हूँ। तो वो जब अपने उसका संकल्प लेता है ना यात्रा करने का, तो जब उसकी तीर्थ यात्रा शुरू होती है। इसलिए यात्रा की शुरुआत में एक यात्री का इरादा एक तीर्थ यात्री और एक तीर्थ यात्रा को परिभाषित करता है। यानी कि जो उसने इरादा किया है ना, उसको जो इरादा है वो तीर्थ यात्री की यात्रा को परिभाषित करता है। एक तीर्थयात्री वो होता है जो अपने दैनिक जीवन के प्रतिबंधों और अपने विश्वास के नियमित अभ्यास को त्याग देता है। यानी कि एक तीर्थयात्री कौन होता है, वो होता है जो कि अपने दैनिक जीवन में जो उसके प्रतिबंध है ना उनको और अपने जो विश्वास है उसके नियमित अभ्यास को त्याग देता है, उसको वो छोड़ देता है और अपने सबसे पवित्र रूप में अपने विश्वास के तत्वों और संरचनाओं से जुड़ने के लिए यात्रा पर जाता है। यानी कि अपने पवित्र रूपों से अपने विश्वास और अपने जो तत्वीय संरचना उससे जुड़ने के लिए यात्रा पर वो जाता है। एक बार तीर्थयात्री तीर्थ यात्रा कर लेता है तो आमतौर पर यह माना जाता है कि उन्होंने एक आध्यात्मिक कदम आगे बढ़ाया है। और जब एक तीर्थयात्री जो है वो अपनी जो यात्रा है उसको पूरा कर लेता है तो जब उन्हें यह कहा जाता है कि उन्होंने आध्यात्मिक कदम आगे बढ़ाया है। तीर्थ यात्रा के उद्देश्य क्या होते हैं? अब तीर्थ यात्रा तो हो गई, तीर्थ यात्रा की डेफिनेशन भी हो गई, तीर्थ यात्रा के कौन कौन से ऑब्जेक्टिव हैं, क्या क्या उद्देश्य हैं कि तीर्थ यात्रा क्यों की जाती है। तीर्थ यात्रा का प्राथमिक कारण ईश्वर तक पहुंच और दैवीय हस्तक्षेप है। क्या है तीर्थयात्री अपने प्राथमिक कारण ईश्वर से मुलाकात होगी। इस मकसद के भीतर तीर्थ यात्रा करने के कई कारण और उद्देश्य हैं। मोटे तौर पर तीर्थयात्री तीर्थ यात्रा पर निम्नलिखित उद्देश्य से जाते हैं। उद्देश्य दे रखे, फर्स्ट आता है इसमें एक पक्ष का अनुरोध करने के लिए, जैसे कि पुत्र का जन्म, बीमारी से सुरक्षा, भौतिक धन आदि। पहला उद्देश्य क्या हो जाता है, तीर्थ यात्रा पर क्यों जाते हैं कि एक पक्ष से वो अनुरोध करने के लिए जाते हैं, जैसे कि पुत्र का जन्म हो, किसी का प्रेग्नेंट है कोई या प्रेग्नेंट नहीं हुआ है तो उसके लिए वो उसकी दुआ करने के लिए जाते हैं या मन्नत मांगने के लिए जाते हैं कि हमारे उसको संतान प्राप्ति हो, पुत्र प्राप्ति हो, या बीमारी है किसी को तो वो उसके लिए कि मेरी बीमारी ठीक हो जाए, या मेरे बेटे की बेटी की जिसको भी बीमारी हो उसके लिए वो जाते हैं, या भौतिक धन की प्राप्ति के लिए भी उसके लिए वो जाते हैं। नंबर आ जाता है सेकंड, बच्चे की सुरक्षित जन्म या सामान्य परिस्थितियों के लिए धन्यवाद देने के लिए कि बच्चे का जन्म हो गया, उसकी कि वो बच्चे का जो डिलीवरी हुई है वो सही हुई है, सुरक्षित हुई है, तो उसके लिए भी वह जाते हैं धन्यवाद करने के लिए तीर्थ यात्रा पर। नेक्स्ट आ जाता है, पहले अनुरोध किए गए एहसानों के लिए धन्यवाद के रूप में की गई एक प्रतिज्ञा को पूरा करने के लिए, यानी कि जो अनुरोध किए गए थे पहले उनकी वो पूरे हो गए, उनको धन्यवाद करने के लिए उसकी जो प्रतिज्ञा की गई थी उसको पूरा करने के लिए वे जाते हैं तीर्थ यात्रा पर। पश्चाताप व्यक्त करने के लिए पूजा के रूप में कष्ट सहन या दंड के रूप में बलिदान करना, यानी कि जो पस, जो गुनाह किए हैं या कोई गलत काम किया है तो उसका पश्चाताप करने के लिए जाते हैं, पश्चाताप व्यक्त करने के लिए जाते हैं तीर्थ यात्रा पर, या पूजा के रूप में कष्ट सहन या दंड के रूप में बलिदान करने के लिए तीर्थ यात्रा पर जाते हैं। फिफ्थ आ जाता है एक दायित्व को पूरा करने के लिए, जैसे कि एक या एक से अधिक गतिविधियों में भाग लेने के लिए धार्मिक दायित्व जैसे हज यात्रा। धार्मिक दायित्व जैसे कि हज यात्रा की जाती है, मुसलमानों में हज यात्रा की जाती है, सऊदी अरब जाते हैं वो हज करने के लिए, तो उसको भी क्या कहा जाता है, तीर्थ यात्रा ही कहा जाता है। योग्यता और मोक्ष प्राप्त करने के लिए, योग्यता प्राप्त करने के लिए या कुछ लोग जो जाते हैं तीर्थ यात्रा पर वो मोक्ष की प्राप्ति के लिए जाते हैं, तो ये उद्देश्य होगा तीर्थ यात्रा के। नेक्स्ट आ जाता है हमारा तीर्थ यात्रा का टॉपिक खत्म हो चुका। इससे जो जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं उसको आप देख लेना, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपके एग्जाम में इससे जरूर क्वेश्चन आएगा। नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है आपका पवित्र स्थान और पवित्र भूगोल। एक तीर्थ जो है वो बिना गंतव्य के नहीं हो सकता और एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने को तीर्थ कहे जाने के लिए गंतव्य को पवित्र माना जाना एक जरूरी शर्त है। यानी कि एक तीर्थ जो है वो तीर्थ जो है वो जब ही गंतव्य हो सकता है जबकि एक स्थान से दूसरे स्थान जाने के लिए कहा जाने के लिए के, सॉरी कहे जाने के लिए गंतव्य को पवित्र माना जाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बिना गंतव्य को पवित्र माने अगर हम जाते हैं तो वो तीर्थ नहीं माना जाएगा। एक स्थान पवित्र बनता है किसी धर्म में किसी स्थान या स्थल को पवित्र क्यों माना जा सकता है, इनके विभिन्न कारण हैं। यानी कि एक स्थान को पवित्र, एक स्थान को एक स्थल को पवित्र क्यों माना जा सकता है, इसके भी विभिन्न कारण हैं। किसी धर्म के आख्यानों और पवित्र पुस्तकों में वर्णित स्थानों को पवित्र माना जाता है। किसी धर्म में आख्यानों और पवित्र पुस्तकों में वर्णित स्थानों को पवित्र माना जाता है। उदाहरण के लिए यरूशलेम, जिसका उल्लेखित बाइबल में यो यीशु के जीवन की कई महत्वपूर्ण घटनाओं के स्थान के रूप में किया जाता है, ईसाइयों द्वारा पवित्र भूमि के रूप में माना जाता है। दुनिया के कुछ सबसे पुराने तीर्थ स्थल ऐसे स्थान हैं जिनका उल्लेख धर्म के पवित्र ग्रंथों में केंद्रीय आध्यात्मिक व्यक्ति के जन्म, मृत्यु और मिशन के स्थल के रूप में किया जाता है। ये स्थान ये स्थान जो है वो पवित्र हो जाते हैं क्योंकि यहाँ धर्म के आध्यात्मिक अधिकार के संबंध में संबंध के रूप में कार्य करता है और तीर्थयात्री इन स्थानों पर जाकर धर्म विशेष के संस्थापक की आत्मा के साथ एकीकृत होने का प्रयास करते हैं। और तीर्थयात्री जो है वो इन स्थानों पर जाकर धर्म विशेष के संस्थापक जो है उनकी आत्मा के साथ एकीकृत होने का प्रयास करते हैं। ये स्थान संस्थापक के कार्यों और संदेश के एक शक्तिशाली स्मारक के रूप में भी कार्य करते हैं और आमतौर पर किसी की आध्यात्मिक जागरूकता की पुष्टि और वृद्धि करने के लिए माना जाता है, न केवल संस्थापक बल्कि आस्था से जुड़ी, आस्था से जुड़े ईसाइयों, संतों और शहीदों से जुड़े स्थलों को भी पवित्र माना जाता है। ईसाइयों, संतों और जो शहीद हुए हैं उनसे जुड़े जो स्थल है उनको भी पवित्र ही माना जाता है। स्थान पवित्रता का दर्जा प्राप्त करते हैं क्योंकि यहाँ उनके संस्थापक की मृत्यु के बाद भी उस आस्था के संस्थापक के साथ जुड़ा हुआ होता है। जो स्थान है वो पवित्र, पवित्रता इसलिए दर्ज करते हैं, ये प्राप्त करते हैं क्योंकि यह उनके संस्थापक की मृत्यु के बाद भी उस आस्था के संस्थापक के साथ जुड़े होते हैं। उदाहरण के लिए बौद्ध तीर्थयात्रियों के लिए बोध गया और सारनाथ का महत्व। इस स्थान ने पवित्रता प्राप्त की क्योंकि यह संस्थापक के जीवन के महत्वपूर्ण अवसरों से जुड़े हैं, जैसे न केवल स्थान बल्कि केंद्रीय आध्यात्मिक व्यक्ति से जुड़े अवशेषों को भी पवित्र माना जाने लगा और इसके साथ ही किसी विशेष आस्था के धार्मिक इतिहास एक महत्वपूर्ण घटना से जुड़ी वस्तुएँ भी पवित्र हो सकती हैं। इतिहास में एक महत्वपूर्ण घटना से जो जुड़ी जो वस्तु है ना, वो भी पवित्र हो सकती हैं। एक पवित्र व्यक्ति से जुड़े स्थल या एक पवित्र व्यक्ति के जीवन की घटना के साथ जुड़े स्थान तीर्थ यात्रा के महत्वपूर्ण स्थल बन सकते हैं। पवित्र व्यक्ति या उसके शरीर के अवशेषों से जुड़े स्थल पवित्रता की स्थिति प्राप्त कर सकते हैं। पवित्र व्यक्ति या उसके शरीर के जो अवशेष है उससे जुड़े स्थल भी पवित्रता की स्थिति प्राप्त कर सकते हैं। जरूरी नहीं कि उनके जीवन के दौरान उनसे जुड़े हों, जरूरी नहीं है कि उनके जीवन के दौरान उनसे जुड़े हैं जुड़े हों। इस तरह के पवित्र स्थलों को किसी पवित्र व्यक्ति या घटना के करिश्माई प्रभाव को एक निश्चित स्थल, निश्चित स्थान के भीतर जोड़कर स्थापित किया जाता है। कुछ स्थान जहां संस्थापक के दर्शन देखे गए थे या जहां संस्थापक शिष्या और संतों के दर्शन हुए थे, संस्थापक के शिक्षा और संतों के दर्शन हुए थे, या वे स्थान जहां भगवान की दिव्य शक्ति प्रकट हुई थी, वे भी तीर्थ स्थल बन सकते हैं। वे स्थान भी तीर्थ स्थल बन सकते हैं जहां की भगवान की दिव्य शक्ति प्रकट हुई थी। माना जाता है कि तीर्थ स्थल ऐसे स्थान है जहां एक बार चमत्कार हुआ वहां दोबारा भी चमत्कार होने की संभावना होती है। और ऐसा माना जाता है कि जहां पर भगवान के द्वारा एक बार चमत्कार हुआ वहां दोबारा भी चमत्कार होने की संभावना होती है। पवित्र स्थलों को जोड़ा जा सकता है और ये सभी मिलकर पवित्र भौगोलिक स्थान बन सकते हैं और पवित्र स्थलों को जोड़ा जा सकता है और ये सभी मिलकर ना भौगोलिक स्थान बन सकते हैं। उदाहरण के तौर पर चार धाम तीर्थ यात्रा जो उत्तर में बद्रीनाथ, पूर्व में पुरी, सुदूर दक्षिण में रामेश्वर के साथ सुदूर पश्चिम में द्वारका जो एक हिंदू तीर्थयात्री को भारत की पूरी परिक्रमा कराते हैं। इनको जोड़ा भी जा सकता है जो कि भौगोलिक स्थान बन सकते हैं। हम देख सकते हैं उदाहरण के तौर पर हिंदू धर्म में चार धाम तीर्थ यात्रा जो कि उत्तर में है, दक्षिण में है और पश्चिम में है और पूर्व में, यानी कि ये पूरे भारत को एक पूरे भारत की परिक्रमा कराते हैं चार धाम तीर्थ यात्रा। नेक्स्ट पॉइंट है तीर्थ यात्रियों की घर वापस। जब एक तीर्थयात्री तीर्थ यात्रा पर जाता है तो वह अपने साथ एक वस्तु, पवित्र तेल, चित्र, पानी, मिट्टी आदि वापस लाता है जो कि उनके द्वारा की गई यात्रा की याद दिलाती है। यानी कि जब एक तीर्थयात्री यात्रा कर कर वापस आता है ना तो वो अपने साथ एक वस्तु लेकर आता है। उसमें वो कुछ भी लेकर आ सकता है, तेल लिया है, चित्र लिया है, पानी लिया है, मिट्टी लिया है, जिससे कि उनके द्वारा जो वो यात्रा की गई है उसकी वो उसे याद दिलाता है। उनकी पहचान तीर्थ यात्रा करने वाले के रूप में होती है और उनकी पहचान किस रूप में होती है? तीर्थ यात्रा करने वाले के रूप में होती है। और जैसे कि पवित्र अनुभव के साथ एक ठोस संबंध जिससे उनके जीवन की रोजमर्रा की जिंदगी में एक पवित्र प्रभाव लाया जा सके। स्मृति चिन्हों को घर पर स्थानीय अनुष्ठानों, प्रथाओं में भी शामिल किया जा सकता है। और उदाहरण के लिए हम ले सकते हैं कि गंगा का पानी जो है उसको बहुत ज़्यादा पवित्र माना जाता है और वो पूरे भारत में अन्य तीर्थ केंद्रों में फैला हुआ है। यह स्मृति चिन्ह तीर्थ स्थल के विज्ञान के रूप में भी काम करते हैं और वे स्वयं भी अवशेष बन सकते हैं। उदाहरण के लिए सातवीं शताब्दी की पहली तिमाही में लोम्बार्ड रानी थियोडोलिंडा द्वारा इटली में मौज, मोजा और बाबियो में कैथेड्रल कोषागारों को दिए गए फिलिस्तीनी के फिलिस्तीनी से छठी शताब्दी के बाइजेंटाइन लीड एम्पुला का संग्रह। हिंदू धर्म में तीर्थ यात्रा ये फ्रेंड्स हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको इस रिलेटेड कोई भी और टॉपिक चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, या आपको इस रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट्स में भी पूछ सकते हैं, या आप इंस्टाग्राम पर भी मुझे फॉलो कर सकते हैं, उस पर आपको कोई क्वेरी रह जाती है तो पूछ सकते हैं। और आपको नेक्स्ट किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलें। और ऐसे इंटरेस्टेड वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ में bell icon को भी प्रेस करें जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे।
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए स्टे हेल्थी स्टे सेफ।